वहीं भाजपा से विद्रों कर निर्दलिये चुनाव लड़ रहे हैं राची के सांसद राहम टल चौधरी ने परधान मंत्री आगमन पर कहा कि जब मैं बीजेपी के सीट से लड़ता था तो किसी परधान मंत्री या मुख मंत्री के रोड़ शो की आवस्चता नहीं होती थी तो आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि इस बार विपक्ष में मैं हूँ तो परधान मंत्री को मुख मंत्री को रोड़ शो करना पड़ा है अब लोगों को चात्री की दिल वाया तो वहां हम कचरिठे सोच रहे हैं कि हम 25 वरा समने एक आदमी दुआ दिए कि कानून और समिधान बना रहे हैं तो ये इस्तिती रहा है और यब हमको कहा गया कि आप स्वक्षा से लिग लिए कि हम चुनाओं नहीं लड़ेंगे आप समझ लिए कि बना बना खेत है और कोई भी जाके चर लेगा, कोई भी काट लेगा, फसल तयार हुआ है एक पार्टी के नेताओं को गलत प्रामी से या डायरेक्ट हम से जुड़ेवे थे और मैनेस लोगों को पार्टी से जोड़ा है तो राम्टल जी इस बार मिला फुटबोल कैसे किजिया गूल अब तक आप कमल आपकी पार्टी इस बार आप अलग पूरी बार तो होने नहीं देशे हैं हमने कहा है यह का पूरा छेतर हो गया यह गलत हो भान भी था अगर पार्टी का है तो पच्छतर पर्षेंट राम्टल चोदरी का प्रिक्ति जत्र लगावाँ है तो यह इस्तिती रहा आप पूछे और उसमें आप ले दिये दुसरे को तो यह तो बहुता स्विकार करेंगे नहीं अगर लोग जूड़ते हैं तो आदमी देखके जूड़ते हैं स्केर पार्टी को अगर बनाता है तो ब्यक्ति बनाता है ब्यक्ति अच्छे रहते हैं गर करता अच्छा रहता है तो उससा जूड़ता है और गरवर रहता है तो उसका परिनाम में गरवर रहता है यह इस्तिकी रहा है